नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। बिहार के नीतीश सरकार ने एक IAS अधिकारी पर बड़ी कार्रवाई की है। आय से अधिक संपत्ति जुटाने से जुड़े मामले में ईडी की कार्रवाई झेल रहे सीनियर IAS अधिकारी SANJEEV HANS को अब ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव के पद से हटा दिया गया है। पद से हटाए जाने के बाद अब उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटकने लगी है। जानकारी के मुताबिक SANJEEV HANS का विवादों से पुराना नाता रहा है। पिछले दिनों सीनियर IAS अधिकारी SANJEEV HANS पर रेप का आरोप भी लग चुका है और Patna police ने खुद इसकी पुष्टि की है। ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव होने के साथ साथ Sanjeev Hans Bihar state power company limited के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक का अतिरिक्त प्रभार भी देख रहे थे। जांच एजेंसी की कार्रवाई के दौरान देश भर में उनके नाम से अरबों रुपए की संपत्ति मिलने के बाद भी अब भी वो कई अहम पदों पर बने हुए थे। अब नीतीश सरकार ने IAS को सारे पदों से बर्खास्त कर दिया है। ईडी ने पिछले महीने जुलाई में SANJEEV HANS के ठिकाने पर रेड डाली थी। ईडी ने उनके खिलाफ भ्रष्टाचार और आय से अधिक संपत्ति से जुड़े कई सबूत जुटाए हैं और Patna police ने उन पर लगे रेप के आरोप को भी सही बताया है। बता दें कि SANJEEV HANS के साथ साथ आरजेडी के पूर्व विधायक GULAB YADAV के ऊपर भी एक महिला ने रेप का आरोप लगाया है। जानकारी के मुताबिक SANJEEV HANS के साथ साथ आरजेडी के पूर्व विधायक GULAB YADAV के मधुबनी स्थित आवास पर भी ईडी की टीम ने छापेमारी की थी। चूंकि IAS SANJEEV HANS और पूर्व आरजेडी विधायक GULAB YADAV दोनों के आवास पर एक साथ छापेमारी की गई, ऐसे में पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। एजेंसी के मुताबिक आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि प्रवर्तन निदेशालय ने बिहार कैडर के IAS अधिकारी SANJEEV HANS और पूर्व आरजेडी विधायक GULAB YADAV के खिलाफ धन शोधक की जांच के तहत मंगलवार को बिहार, दिल्ली और पुणे में कई परिसरों पर छापे मारे। छापे उन्नीस सौ संतानवे बेंच के भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS अधिकारी हंस के खिलाफ मारे जा रहे हैं, जो मौजूदा वक्त में बिहार ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव के रूप में कार्यरत हैं। इसके अलावा यादव और कुछ अन्य के खिलाफ भी छापे मारे जा रहे हैं। सूत्रों ने बताया कि संघीय एजेंसी की कार्रवाई धन शोधन निवारण अधिनियम पीएमएलए के प्रावधानों के तहत की जा रही है और जांच कथित भ्रष्टाचार के आरोपों से जुड़ी है। जीएफएक्स आउट। कौन है GULAB YADAV? मधुबनी की झंझारपुर सीट से पूर्व विधायक GULAB YADAV पहले राष्ट्रीय जनता दल यानी कि आरजेडी में थे। हाल ही में हुए 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान उन्हें आरजेडी के टिकट नहीं मिली। झंझारपुर सीट गठबंधन में शामिल विकासशील इंसान पार्टी वीआईपी के हिस्से में चली गई थी। ऐसे में GULAB YADAV बीएसपी के टिकट से चुनावी मैदान में उतर गए। हालांकि उनके चुनावी रण में कामयाबी नहीं हासिल हो सकी। बता दें कि GULAB YADAV सियासत के मजबूत खिलाड़ी माने जाते हैं। उनकी पत्नी को अंबिका GULAB YADAV का समर्थन नहीं मिला तो उन्होंने अपने बूते पर स्थानीय निकाय क्षेत्र में एमएलसी बनवा दिया।
अंबिका यादव ने बीजेपी उम्मीदवार को मात दे दी। इसके अलावा GULAB YADAV की बेटी बिंदु GULAB YADAV जिला परिषद की अध्यक्ष भी हैं। कौन है IAS संजीव हंस? उन्नीस बैच के ये वही चर्चित IAS अफसर SANJEEV HANS हैं जिनके कार्यकाल के दौरान ताबड़तोड़ अंदाज में बिहार में 10 लाख से अधिक स्मार्ट मीटर लगवाए गए थे। इस वजह से इतनी संख्या में स्मार्ट मीटर लगवाने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया था। हालांकि इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर कुछ भी अपडेट नहीं किया गया था। इतने बड़े भ्रष्टाचार के बाद भी SANJEEV HANS को पद से हटाते हुए सामान्य प्रशासन विभाग में योगदान देने का आदेश जारी किया गया था। ऐसे में सरकार का यह आदेश भी सवालों के घेरे में है। SANJEEV HANS की जगह अब ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव का जिम्मा उद्योग विभाग के एससीएस संदीप पौंड्रिक को दिया गया है। चलिए अब आपको कुछ भ्रष्ट अफसरों से मिलवाते हैं जिसने अपने कार्यकाल के दौरान कुछ ऐसा किया जिसने पूरे सिस्टम पर दाग लगाने का काम किया। भ्रष्टाचार के कई मामलों ने भारतीय नौकरशाही के भ्रष्टाचार रहित स्तंभों के रूप में उनकी प्रतिष्ठित भूमिका से एक स्पष्ट विचलन को उजागर किया। निम्नलिखित सूची इन घोटालों की व्यापकता को समेटती है जिसमें ऐसे मामलों पर प्रकाश डाला गया है जहां कानून के अधिकारियों ने कथित तौर पर कानूनी और नैतिक मानकों के मूल ढांचे का उल्लंघन किया है, जिन्हें बनाए रखने की उन्हें शपथ दिलाई गई थी। सबसे पहला नाम समीर बिश्नोई का है। छत्तीसगढ़ कैडर के 2009 बैच के IAS अधिकारी समीर बिश्नोई को खनन कार्यों के लिए रिश्वत वसूली से जुड़े बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार के मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने गिरफ्तार किया था। उनके निर्देश के तहत खनिजों को भेजने के लिए मैनुअल अनुमोदन प्रक्रिया को फिर से शुरू किया गया, जिससे परिवहन परमिट के लिए लेवी के संग्रह से जुड़े व्यापक भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिला। 16 महीने की अवधि में कथित तौर पर रिश्वत के रूप में 500 करोड़ से अधिक की राशि एकत्र की गई। दूसरा नाम पूजा सिंघल का है। झारखंड कैडर की 2000 बैच की IAS अधिकारी पूजा सिंघल को मनरेगा फंड के गबन से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने गिरफ्तार किया था। उनके चार्टर्ड अकाउंटेंट ने खुलासा किया कि छापेमारी के दौरान बरामद की गई नकदी में से काफी मात्रा में नकदी उनकी थी, जिसका इस्तेमाल संपत्ति खरीदने और रिश्वत देने में किया गया था। आरोपों में ग्रामीण विकास परियोजना के लिए निर्धारित बड़ी रकम का दुरुपयोग शामिल है। तीसरा नाम के राजेश का है। गुजरात कैडर के 2011 बैच के IAS अधिकारी राजेश को रिश्वतखोरी के मामले में केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। उन पर आरोप था कि उन्होंने बंदूक के लाइसेंस जारी करने के लिए रिश्वत ली थी और सुरेंद्र नगर जिले के कलेक्टर के पद पर रहते हुए संदिग्ध भूमि सौदों में शामिल थे। उनकी गिरफ्तारी के बाद कई छापेमारी किए गए, जिसमें महत्वपूर्ण सबूत भी मिले।
चौथा नाम नीरा यादव का है। नीरा यादव उत्तर प्रदेश और एनसीआर के कई भूमि घोटालों में शामिल थी। अक्सर राजनेताओं और व्यापारियों को बड़ी रकम के बदले में पौश इलाकों में जमीन के प्लॉट दिलवाने का काम करती थी। करीबी राजनीतिक संपर्क बनाए रखने के बावजूद उन्हें अंततः 2017 में भारत के माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा भ्रष्टाचार और आय से अधिक संपत्ति रखने के लिए दोषी ठहराया गया और दो साल की जेल की सजा सुनाई गई। पांचवा नाम बाबूलाल अग्रवाल का है। राज्य कृषि सचिव के रूप में बाबूलाल अग्रवाल के पास आयकर छापों के दौरान 500 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति पाई गई थी, जिसमें 446 बेनामी बैंक खातों में जमा धन और हवाला लेन देन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली 16 फर्जी कंपनियों का स्वामित्व शामिल था। 2010 में उनके निलंबन के बाद प्रवर्तन निदेशालय ने उनकी संपत्ति को जब्त कर लिया था। छठा नाम टीओ सूरज का है। टीओ सूरज पर दंगों को बढ़ावा देने और जमीन हड़पने सहित कई विवाद और आरोप लगे थे। सतर्कता और भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के छापों से पता चला है कि उसके पास 30 करोड़ की अघोषित संपत्ति और 20 लाख की नकदी है। उसकी संपत्तियों में कोची और दुबई में आलीशान फ्लैट भी शामिल है। सातवां नाम राकेश बहादुर का है। नोएडा में 4000 करोड़ रुपए के भूमि घोटाले में शामिल राकेश बहादुर को 2009 में निलंबित कर दिया गया था। इन आरोपों के बावजूद राज्य सरकार में बदलाव के बाद उन्हें बहाल कर दिया गया और नोएडा विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। आठवां नाम सुभाष अहलूवालिया का है। मुख्यमंत्री के प्रधान निजी सचिव के पद पर कार्यरत सुभाष अहलूवालिया पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के आरोपों में जांच की गई थी। उन्हें और उनकी पत्नी को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो द्वारा निलंबित कर दिया गया था और गिरफ्तारी भी हुई थी। हालांकि बाद में विभागीय जांच में मंजूरी मिलने के बाद उन्हें बहाल कर दिया गया था। नौवां नाम राकेश कुमार जैन का है। आईएएस अधिकारी राकेश कुमार जैन को भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण 2010 में निलंबन और गिरफ्तारी का सामना करना पड़ा था। उन पर विशेष रूप से वाणिज्य विभाग के निदेशक के रूप में कार्य करते हुए कुल 7.5 करोड़ की रिश्वत लेने का आरोप लगा था। यह आरोप व्यक्तिगत लाभ के बदले में अवैध लेन देन की सुविधा प्रदान करने में उनकी संलिप्तता से उत्पन्न हुए थे। दसवां नाम अशोक सिंघवी का है। राजस्थान के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने वरिष्ठ आईएएस अधिकारी और प्रमुख सचिव अशोक सिंघवी को 2.55 करोड़ के भ्रष्टाचार मामले में गिरफ्तार किया था। कथित तौर पर यह रिश्वत बंद खदानों को फिर से खोलने की अनुमति देने के लिए ली गई थी, जिसके बाद छापेमारी के दौरान 3.82 करोड़ की अवैध नकदी जब्त की गई थी। इस सूची में अंतिम नाम एस मलार वीजी का है। एस मलार वीजी पर धर्मपुरी की जिला कलेक्टर के रूप में उनके कार्यकाल के दौरान कथित भ्रष्टाचार के लिए सतर्कता और भ्रष्टाचार निरोधक निदेशालय द्वारा जांच की गई थी। उन पर एक आपराधिक साजिश में शामिल होने का आरोप है, जिसके कारण सरकारी धन से 1.31 करोड़ की हेराफेरी हुई थी।
बता दें कि ऐसे अफसरों की सूची काफी लंबी है जिन्होंने अपने पद का फायदा उठाते हुए भ्रष्टाचार से हाथ मिलाया और पूरे सिस्टम को कलंकित किया। और इसी लिस्ट में अब IAS संजीव हंस का नाम जुड़ चुका है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।